नमस्कार दोस्तों, मैं harikesh yadav और आप देख रहे हैं alert India. अभी मैं dubari में हूँ, जो विधानसभा मधुबन में पड़ता है। घाघरा नदी के तट पर बसे बिंटोलिया गांव के कुछ लोग यहाँ उपस्थित हैं और ये जनता शिक्षा निकेतन इंटर कॉलेज है। इसी में ये लोग बाढ़ पीड़ित जितने लोग हैं वो आकर शरण लिए हैं और भी अन्य अन्य जगहों पर इनको ठहराया गया है। चूँकि मेरे समझ से यहाँ पंद्रह से बीस परिवार के लोग यहाँ अ, अपना समय गुजार रहे हैं। कितने परिवार के लोग हैं आप लोग?
बीस परिवार के लोग बानी जा बीस परिवार।
लगभग बीस परिवार के लोग हैं। जब से बाढ़ कटान शुरू हुई है ये लोग घर से बेघर हैं और स्कूल में शरण लेने को मजबूर हैं। सरकार द्वारा इनको कोई मदद की जाती है कि नहीं की जाती है, इनको दूसरे जगह जमीन मुहैया कराई जा अ, कराने के लिए कोई दस्तावेज, इनका कागज पत्र जमा हुआ कि नहीं हुआ? क्या नाम है आपका?
पुष्पा देवी।
ये सरकार आपको खाने पीने की व्यवस्था करती है कि नहीं करती है?
नहीं करती है सरकार। एक बार दे दिया ना द, दस किलो चाउर, दस किलो आटा, तेल एक किलो। अब वही में सरकार मगन बना कि अब खा लोगन। केहू के नून बा त तेल नहीं, केहू के मरचा बा त तेल नहीं। आ लइका बाना त न स्कूल जाता ना न कुछ। आदमी बाना त हमनी के गोर के बैठल बाना छः महीना से, त कहाँ से हमनी रोटी खाइल जाई?
कितने दिन लगभग हो गया है?
हमनी के साल भर घर टूटले हो गए।
यानी पिछली बाढ़ से ही आप लोग परेशान हैं।
तब से हमनी परेशान बानी क्या तीन महीना स्कूले में हो गए। हमनी के आदमी कमाई है ना तो हमनी खाइल कहाँ से जाई, कहाँ से रोटी आई?
ये सभी लोग गरीब और मध्यम वर्ग में जीने वाले लोग हैं। मेरे समझ से लगभग गरीब गरीबी रेखा में ही जीने वाले लोग हैं। ये छोटे छोटे बच्चे हैं, जिस जिस अवस्था में इनको विद्यालय जाना चाहिए, पढ़ने जाना चाहिए, ये घर पे ही रह जाते हैं, इनकी कोई व्यवस्था नहीं है। मैं आपसे बात कर लूँ, क्या नाम है?
हमारा पूनम नाम है।
यहाँ खाने वाने की व्यवस्था कोई करने आता है? सरकारी अ, राशन चावल जो भी मिलता है वो मिलता है आप लोगों को कि नहीं मिलता है?
एक बार मिलल हवे तब से मिलल नहीं हमनी के। एक डेढ़ महीना हो गइल मिलले। दस किलो चाउर मिलल है या गेहूं दस किलो आटा मिलल है। तब से मिलबे नहीं कल हमनी के, कोनो व्यवस्था नहीं खे हमनी के।
सरकार आप लोग को जमीन देने की बात करती है तो कहीं किसी को जमीन मिला कि नहीं मिला?
नहीं, किसी को हम लोग को अभी जमीन नहीं मिला है। अभी हम लोग को व्यवस्था कुछ है नहीं तो जमीन कहाँ से मिलेगा।
ये मजबूर लोग हैं, इनको जो सरकार दावा करती है कि इनको खाने की सुविधा मुहैया की जा रही है, वो चीज़ें भी इनको नहीं उपलब्ध हो पा रही हैं। अब मैं रुख करूंगा यहाँ के पूर्व ब्लाक प्रमुख चंद्रमणि यादव उर्फ गुड्डू जी हैं, इनको गुड्डू नाम से भी लोग जानते हैं। सर, ये जो बाढ़ पीड़ित से आप मिलने आए हैं, इनकी क्या स्थिति है? बड़ी दयनीय स्थिति है, ना इनको खाने को मिलता है, ना ही इनको कहीं ज़मीन मुहैया की जा रही है। सर, क्या बोलेंगे?
हम चंद्रमणि यादव पूर्व प्रमुख मधुबन। हम अभी आए हैं बाढ़ कटान पीड़ित लोगों से मिलने के लिए जो धर्मपुर बिंटोलिया में कटान से लोग प्रभावित हैं। इन लोग की अभी स्थिति आप भी घूम के देखे हुए हैं। स्थिति इनको रूम में किस तरह भेड़ों की तरह भर दिया गया है। न भोजन की व्यवस्था की जा रही है न राशन कुछ सरकार द्वारा कुछ व्यवस्था नहीं की जा रही है। हम अपने तरफ से हम आए हैं इन लोगों के लिए राशन पानी की व्यवस्था कराने के लिए और हम सरकार से मांग करेंगे जल्द से जल्द इन लोगों के लिए भूमि आवंटन किया जाए। जल्द भूमि आवंटन करा के तुरंत उन लोगों के आवास की व्यवस्था की जाए।
ये पाँच साल पूर्व ब्लाक प्रमुख रह चुके हैं और ये इनके हाथ में जो लिस्ट है, यहाँ पे पीड़ित लोगों की लिस्ट है। ये लिस्ट के माध्यम से इनको खाने पीने की वस्तुएं पहुंचाने का काम करेंगे। लेकिन सर, सबसे बड़ी इनकी जो ज़रूरत है, वो ज़रूरत है इनको सरकार के द्वारा जगह दे देना चाहिए ताकि ये अपना आवास बनाकर एक अस्थायी आवास इनका हो जाए। इस पर क्या बोलेंगे?
देख, सरकार का बाढ़ कटान पीड़ित के खिलाफ जो है बहुत उदास उदासीनता है। सरकार भी नहीं है, सरकार सक्रिय रही होती तो बिंटोलियो अभी स, अभी इस बार कटान हो रहा है वो पिछली बार ही समस्या को समाधान कर दिया गया होता। हाँ कि लोग जो बाढ़ पीड़ित है जो देख रहे हैं रूम में ही तीस तीस बार को भर दिया गया है। एक रूम छोटे छोटे रूम में जिसमें दस दस पंद्रह पंद्रह परिवार को भरा गया है। हम चाहेंगे कि अधिकारी यहाँ के, ठीक है, जो भी हमारे उच्च अधिकारी तुरंत इस संज्ञान लें और संज्ञान उचित ठहरने की व्यवस्था दी जाए। नहीं अभी जो रूमों की व्यवस्था है इन लोगों से आप रूबरू होकर इन लोग की मुँह जबानी सुन लीजिए क्या स्थिति है, सुन के आप हमें बताइए।
चलिए मैं एक दो महिलाओं से बात कर लूं। शाम के वक्त तो आप लोगों को काफ़ी मच्छर भी परेशान करते होंगे।
अरे मच्छर मत कहीं घर हमनी के कट गईल आ केहू हमनी के एमे लिया के लेखपाल लिया के इथी क दिहनी आ हमनी के केहू आवत नइखे देखे।
सरकार तो कहती है आप लोग को राशन वगैरह सब कुछ उपलब्ध हो रहा है, तो आप लोग राशन मिल जाता है कि नहीं मिलता है?
कहाँ मिलता है राशन?
नहीं मिलता
एक बेर मिलल है राशन, ओकरी बाद से चुपचाप पटा गईनी जाके।
तीन महीना हो गया।
हयो राशन जौन हमनी के मिलत ला उहो राशन नहीं मिलता, कोटो वाला नहीं मिलता, का खाई जाए एती एती बच्चा हलो। आ
यहाँ के जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, लेखपाल हुए, ये सब आपसे कोई कागज उगज लेने आते हैं कि नहीं आते?
केहू नहीं झाँके आवता ना उहे दू चार दिन आइल हलो ओकरी बाद से केहू झाँके नहीं आवता नहीं जा, है ना, केहू नहीं खाए आवत।
चलिए थोड़ा सा मैं आपसे बात कर लूँ।
हमनी के गरीब आदमी
यहाँ जो सरकारी सुविधाएं मिलती है वो मिल पाती है कि नहीं आप लोग को?
नहीं मिल पाती है।
चलिए ये इन तस्वीर को दिखाइए। ये महिलाएं हैं, ये इनके छोटे-छोटे ये बच्चे हैं, इनकी स्थिति बड़ी बड़ी दयनीय है। ये शाम के समय मच्छर से परेशान होते हैं, ये सो नहीं पाते हैं, लाइट भी नहीं है, कोई पंखा भी नहीं है। गर्मी के समय में इनकी स्थिति बहुत ही नाजुक है। सर तस्वीरें तो साफ है, यहाँ के जो जिम्मेदार लोग हैं इन तक पहुँच नहीं पाते हैं। रामविलास चौहान जी यहाँ के विधायक हैं, वो मिलने आते हैं कि नहीं आते हैं?
नहीं, कबो नहीं मिले।
कभी नहीं आए?
नहीं।
अब सोचिए, यहाँ के जिम्मेदार और भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं रामविलास चौहान जी, यहाँ से विधायक हैं, वो इन लोगों से मिलने नहीं आए हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी स्थिति क्या होगी। सर, स्थिति तो साफ देखने को मिल रही है, काफ़ी दयनीय है। आपके द्वारा इनकी क्या मदद हो रही है?
देखिए, हम तत्काल अभी मौके पर आए हैं जहाँ इन लोगों को ठहराया गया है। तत्काल इन लोगों को जो राशन बता देंगे तीन महीना पहले का राशन मिला है। हमारे किसी परिवार में आठ आठ दस दस सदस्य हैं, दस पंद्रह किलो राशन दे के कोटा पूर्ति किया गया है। तत्काल हम इन लोगों को आज से कल तक राशन की तत्काल हम व्यवस्था करा रहे हैं अपनी तरफ से, अपनी तरफ से राशन की व्यवस्था तत्काल करा के, और आगे भी जो भी इन लोगों की जो हमारी तरफ मांग होगी हमसे, उसकी मांग को हम पूरा करेंगे इन लोगों की।
चलिए, बाढ़ कटान के नाम पर लाखों लाखों करोड़ों के घोटाले होते हैं, लेकिन बाढ़ का कोई ठोस कदम नहीं उठा पाई वर्तमान सरकार। दस, पिछले दस वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, लेकिन ये हर साल जो घर से बेघर होते हैं लोग, इनको खाने तक भी सरकार नहीं पहुंचा पा रही है। यहाँ की स्थिति काफ़ी दयनीय है। ये मेरे साथ अभी जुड़े थे यहाँ के पूर्व ब्लाक प्रमुख चंद्रमणि यादव गुड्डू जी। उम्मीद करूंगा कि इन लोगों के मदद से इनको राशन वगैरह पहुंचाया जाए ताकि इनकी स्थिति में कुछ सुधार हो। और मैं सरकार से ये चाहूँगा कि सरकार जल्द इनको भूमि आवंटित करे, इनकी एक इनका एक जगह बने, ये भी अपना घर बनवाए और ये हर साल जो बाढ़ कटान से परेशान होते हैं वो उस परेशानी से ये बच बचे जा सके। मैं अगले किसी वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद।